नवरात्र में दिए में डाल दें ये चीज़ें, किस्मत चमकने लगेगी। जी हाँ मित्रों, वीडियो पूरा देखिएगा। आज अद्भुत जानकारी आपको देने जा रही हूँ। माता दुर्गा को जोता वाली कहा जाता है। हम श्रद्धा और भावना के वशीभूत होके हम बोलते हैं जोता वाली रक्षा कर, जोता वाली, क्योंकि माता दुर्गा स्वयं ज्योति हैं, ज्योति में विराजित हैं, वो प्रकाशवान हैं, सबको रास्ता दिखाती हैं, आपकी मुसीबतों को दूर करती हैं, आपको धन संपन्नता देती हैं। तो ऐसे उपाय आज के वीडियो में बताने वाली हूँ जो आप कर लेंगे, दिए में ये चीज़ें डाल लेंगे तो निश्चित रूप से आपकी किस्मत चमकेगी, फूटी से फूटी किस्मत भी चमकेगी, हमारा दावा है। क्योंकि माता रानी के नवरात्रे कोई साधारण चीज़ नहीं है, वो श्रद्धा की भावना को लिए हुए होते हैं जो माता दुर्गा के नवरात्रे करते हैं। माता दुर्गा ने स्वयं कहा है, जो मेरे नवरात्रे करेगा वो मैं उसका घर खुशियों से भर दूंगी, उसके दुर्दिनों को समाप्त कर दूंगी। तो माता रानी को हम सम्मान करते हैं, माता रानी का श्रद्धापूर्वक भजन कीर्तन करते हैं और आज का वीडियो इसी पर केंद्रित है। पूरा देखिएगा, आपको लाभ अत्यंत अधिक मात्रा में होगा। हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट डॉक्टर उमाश्री। आज का वीडियो बहुत खास है, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। इससे पहले एक सूचना आपको देनी है, नवरात्रि ऑफर चल रहे हैं। माता का आशीर्वाद मेरे सिर पर है और माता ही मुझे प्रेरित करती हैं, क्योंकि मेरा नाम हो रहा है काम करने वाली तो माता खुद हैं, माता दुर्गा ही हैं। माता दुर्गा के आशीर्वाद से आपको पाँच सौ रुपये में एक सवाल पूछने का मौका दिया जा रहा है और दो सवाल ग्यारह सौ रुपये अदा करके आप पूछ सकते हैं। माता रानी की कृपा आपके और आपके परिवार पे बरसने लगेगी निश्चित रूप से, क्योंकि आप सवाल का जवाब पा लेंगे तो आपको हर मुसीबत से छुटकारा मिल जाएगा। जिस सवाल से आप जूझ रहे हैं उसका आपको हल नहीं मिल रहा है, वो सवाल आप हमसे पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई है जिसके थ्रू आप संपर्क कर सकते हैं। अगर आज की जानकारी पसंद आए तो लाइक शेयर कर अवश्य करिए। हमें 25 साल का अनुभव है, हमारे इस अनुभव का लाभ आप बेहिचक उठा सकते हैं बिना कोई कंफ्यूजन मन में पाले। तो आइए जानकारी देना प्रारंभ करते हैं। शास्त्रों में कहा गया है माता भगवती स्वयं दीपक की ज्योति में विराजती हैं, इसीलिए उनको जोता वालिए कहा जाता है। मार्कंडेय पुराण में स्वयं माँ भगवती जगत जननी कही गई है और पुराणों में नवरात्र और दुर्गा पूजा का प्रचलन इसीलिए का किया गया है।
इसका उल्लेख है। कलयुग में मनुष्य हर तरफ से निराश होता है। ऐसे समय में माता दुर्गा के नवरात्रे उसको रास्ता दिखाते हैं। जो भी माता दुर्गा की उपासना करता है उसको शीघ्र ही फल की प्राप्ति होती है। दुर्गा उपासना से ही मानव का कल्याण होता आया है और होता रहेगा। माता दुर्गा के आगे आप अखंड ज्योत जलाते हैं, लेकिन आप इस तरह से दीपक जलाएं, अन्य दीपक जला दीजिए और उसमें आपको क्या करना है ये पूरा प्रोसीजर जानिए। आप दीपक लोहे या स्टील का ना लेवें। अगर आप संपन्नता से पूरी परिपूर्ण है तो चांदी का दीपक ले सकते हैं, सोने का दीपक ले सकते हैं, कांसे का दीपक ले सकते हैं, पीतल का दीपक ले सकते हैं और स्वर्ण निर्मित दीपक भी आप ले सकते हैं, तो आपको फ़ायदा होगा। मिट्टी का दीपक तो आप प्रयोग में ले ही सकते हैं। इसकी एक प्रक्रिया होती है जो आपको समझने ज़रूरी है। आपको थोड़े से चावल लेने हैं और हल्दी मिक्स मिश्रित उसको पीस लेना है। इसका प्रयोग आप जो भी बत्ती लेंगे काम में, फूल बत्ती का प्रयोग करें तो अति उत्तम होगा। और पीले रंग का शेड हो उसमें तो ज़बरदस्त आपको लाभ मिलता है। तो इस दीपक को आपको स्थापित करना है और अष्टगंध की स्याही से कुछ स्टार जैसा बना लेना है या षटदल कमल बना लेना है और उस पर दीपक को स्थापित करना है। अष्टदल की स्याही लेनी है और उसी से आपको ये षड षटदल कमल या अष्टदल कमल बनाना है। अष्टदल कमल श्रेष्ठ रहेगा, तो अष्टदल कमल ही आपको बनाना है और अष्टगंध की स्याही लेनी है। माता दुर्गा की मूर्ति रखें या तस्वीर रखें और दुर्गा बीसा यंत्र भी आप स्थापित कर सकते हैं, इससे भी आपको लाभ होगा। दीपक की पूजा करें, उस पर जल के छींटे देवें। छींटे इस तरह से दें कि दें कि वो बुझे नहीं। रोली चढ़ानी है, चावल चढ़ाने हैं, पुष्प अर्पित करने हैं, धूप दीप करनी है और प्रसाद चढ़ाकर यानी नैवेद्य अर्पित करके माता रानी की पूजा करनी है। आप माता रानी से जिस समस्या से जूझ रहे हैं वो सवाल आप माता रानी को प्रश्न के रूप में सिंपल कागज़ पर लिखकर दीपक के समक्ष रख सकते हैं। आप देखेंगे चमत्कारिक रूप से आपको अपने सवाल का जवाब मिल जाएगा। जो भी सवाल का जवाब आप जानना चाहते हैं माता रानी से, वो उनके समक्ष उनकी मूर्ति के आगे या तस्वीर के आगे रख सकते हैं। इससे आपको ज़बरदस्त जवाब मिलता है और आपको मार्ग सुझा देती हैं माता। पहली बात तो ये है कि माता के सामने एक बालक की तरह निवेदन करें, तभी आपको लाभ मिलता है। आप छोटे बालक की तरह माता से विनती करते हैं, क्योंकि माता शेरा वाली हम सबकी माँ है। और माता से आप प्रार्थना करते हैं और अपने सवाल का जवाब जानना चाहते हैं श्रद्धा और भक्ति आप, आपके आगे, आपके मन में होनी चाहिए। तो आप देखेंगे कि माता आपकी बड़ी से बड़ी समस्या को चुटकियों में मिटा देती हैं और आपको रास्ता दिखाती हैं। नवरात्रों में आप सिद्ध कुंजी का स्त्रोत का पाठ करते हैं तो आपको ज़बरदस्त लाभ होता है। नवार्ण मंत्र भी जपना चाहिए, इससे भी आपको लाभ होता है। ओम ह्रीम दुम दुर्गाय नमः का जाप करें, आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा और, और आपके सभी कष्ट मिट जाएंगे और समस्या आपके सामने कोई भी नहीं रहेगी। आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा अपनी हर समस्या का। आप माता के समक्ष ये भी बोल सकते हैं माता की भक्ति करते समय कि हे माँ, आप मुझसे प्रसन्न हैं तो मेरी हर समस्या को सॉल्व करें, मुझे रास्ता दिखाएं और मेरा मार्गदर्शन करें। ऐसा माता के सामने आपको निवेदन करना है और दीपक की भी आपको पूजा करनी है और अपने कष्ट माता रानी के समक्ष भी आपको कहने हैं। इससे आपको हर संकट से, हर व्यथा से निजात मिल जाएगी और माता दुर्गा आपको रास्ता दिखाएंगी। ये दीपक अगर आपने घर में नवरात्रि स्थापना किए हैं तो आपको वहीं करना है, तभी आपको लाभ मिलेगा। मंदिर में तो इतने लोग आते हैं तो आपको मंदिर में नहीं जाना है, मतलब मंदिर में जाएं दर्शन के लिए, ये आपकी मर्ज़ी है, लेकिन हमारा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि घर में ही माता दुर्गा की आपने स्थापना की है तो माता दुर्गा के समक्ष ये दीपक जलाएं जैसा हमने आपको बताया है। और अष्टदल कमल निर्मित करना है और अष्टगंध की स्याही से बनाना है। अष्टदल कमल को अष्टगंध की स्याही से बनाना है और उस पर पूजा करनी है, सामान्य पूजा जैसे हमने आपको बताया। इस, इसे करने मात्र से ही आपको किस्मत चमक जाएगी। ऐसी किस्मत चमकेगी कि ज़िंदगी में आपको किसी चीज़ का अभाव नहीं होगा, आपको खुशियाँ मिलेगी, तरक्की आपकी होने लगेगी, आपके सब समस्याएं मिट जाएंगी और आपको रास्ता दृष्टिगोचर होगा। जो मनुष्य माता दुर्गा की उपासना सच्चे मन से करता है उसको माता दर्शन भी देती हैं। तो माता के दर्शन आपको देखने हैं तो ये उपाय करिए जो हमने आपको बताया है। और माता स्वप्न में भी दर्शन देती हैं। अगर आपको सपने में शेर दिखे तो समझिएगा माता दुर्गा आपको आशीर्वाद देने आई हैं, क्योंकि माता दुर्गा शेर की सवारी करती हैं। तो किसी भी रूप में आपको माता दर्शन दे सकती हैं, छोटी कन्या के रूप में भी आपको दर्शन दे सकती हैं। तो आप माता दुर्गा के समक्ष जो आप दीपक जलाएंगे उसमें आपको थोड़ा सा लोबान डालना है, थोड़ा सा कपूर का तेल डालना है। कपूर का तेल ना हो तो साधारण कपूर ही डाल दीजिए, इससे आपको फ़ायदा मिलता है। थोड़ा तेज पत्ते का टुकड़ा डाल दीजिए, इससे भी आपको फ़ायदा होता है। इस तरह से आप दीपक प्रज्वलित करेंगे तो आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूर्ण होगी, आपकी हर इच्छा पूर्ण होगी। तो आप आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं, फिर हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए सुखी रहिए, संपन्न रहिए। Thank you so much.